Sweet Tooth के लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि कैसे गज और बिग मैन को कोलोराडो के लिए निकलना पड़ता है। इसी के साथ में एमी को एक हाइब्रिड बच्चा भी मिलता है। इसी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर 3 की शुरुआत होती है, जहां पर हम एक टीनेजर ग्रुप को देखते हैं। कई सारे बच्चे थे और उन्होंने अपनी एक दुनिया बना रखी थी। वहां पर वो गेम्स खेला करते थे और अपने आप को जिंदा रखने के लिए और साथ में लोगों की हेल्प करने के लिए कुछ रूल्स भी बनाए थे। इस ग्रुप का नाम एनिमल ग्रुप था और इनका मेन मोटिव था हाइब्रिड बच्चों की जान बचाना। इनके पास कई सारे इंटेलिजेंट बच्चे भी थे जिसके थ्रू इन्हें पता चल चुका था कि आसपास में एक हाइब्रिड बच्चा है। यहाँ बिग मैन गस को साफ साफ कह चुका था कि मैं तुम्हारे साथ कोलोराडो तक नहीं जाऊंगा, मैं तुम्हें सिर्फ और सिर्फ आगे जाने वाली एक सिटी तक छोड़ूंगा और उसके बाद तुम्हारा रास्ता अलग और मेरा रास्ता अलग। लेकिन अभी भी गस को पूरा विश्वास था कि बिग मैन उसका साथ नहीं छोड़ेगा। ये दोनों सफर करते हुए कहीं दूर तक पहुंच चुके थे, जहां पर इन्हें एक अबेंडेंट सी बस दिखाई देती है। असल के अंदर जो लास्ट नाइट फाइट हुई थी उसके अंदर बिग मैन की कुछ टैबलेट्स थी वो वहीं घर पे रह गई थी और कुछ टैबलेट्स को गस ने भी खा लिया था। इसी कारण बिग मैन को इस बस के अंदर आना पड़ता है, क्योंकि कई सारा सामान बिग मैन इसके अंदर भी रखता था इमरजेंसी के लिए। वहां पर कुछ खाने पीने का सामान और साथ ही साथ में बिग मैन की टैबलेट्स भी थी। गस यहाँ पे एक बार बिग मैन से ये भी पूछता है कि आखिर तुमने मुझे क्यों नहीं छोड़ा या फिर तुम अकेले क्यों नहीं चले गए। तो बिग मैन कहता है कि इस चीज का जवाब देना मैं सही नहीं समझता और अब तुम्हें जाके शायद सो जाना चाहिए, मैं यहाँ बाहर ही रहता हूँ। गस इधर उधर की चीजें देखता है और एक लैम्प के पास में बस सो जाता है। लेकिन रात में उसे एक बहुत डरावना सपना आता है कि सुबह उठने पे हर जगह बहुत ज्यादा बर्फ गिर रही है, स्नोफॉल हो रहा है और उसे बिग मैन छोड़ के चला गया है। वो बस जोर जोर से चिल्ला ही रहा है और तभी उसकी नींद खुलती है, लेकिन बिग मैन उसके सामने ही था। अब तक भी बिग मैन उसे छोड़ के कहीं नहीं गया है। बिग मैन गस को बताता है कि आज हम मार्केट जाने वाले हैं, वहाँ पे तुम्हें बुरे लोग मिलेंगे जो कि अब तक तुम्हें समझाया गया है कि बुरे लोग कैसे होते हैं। गस कहता है कि क्या वहाँ पे बच्चे मिलेंगे और क्या वहाँ पे मेरे जैसे भी बच्चे होंगे? तो बिग मैन कहता है कि बच्चे तो होंगे, हाइब्रिड बच्चे भी होंगे, लेकिन वो पिंजरे के अंदर होंगे, उनके साथ में बहुत बुरा हो रहा होगा, तुम्हें उन चीजों को इग्नोर करना है। बस तुम्हें कुछ चीजें ध्यान रखनी है कि तुम्हें हमेशा इंसानों के जैसा ही बर्ताव करना है, तुम्हें लोगों को ये नहीं दिखाना है कि तुम एक हाइब्रिड बच्चे हो, जितना हो सके मेरे करीब रहना और इधर उधर बिल्कुल मत जाना। जिसके बाद सीन आदित्य के ऊपर शिफ्ट होता है। लैब के अंदर उसका पहला दिन था। वो यहाँ पर आके कई सारी चीजों को चेक करता है, बुक्स को रीड करता है, कंटेनर्स को ओपन करके देखता है। लेकिन घर आने के बाद वो रानी से कहता है कि वो ऐसा नहीं कर पाएगा, लेकिन रानी उसे फिर से समझाती है कि तुम्हें एंटीडोट ढूंढना पड़ेगा। अब आदित्य लैब के अंदर जाके वापस से जब उन नोट्स को पढ़ता है तो उसे और कई सारी भयानक चीजें देखने के लिए मिलती है कि डॉक्टर बेल ने कितने सारे अलग अलग एक्सपेरिमेंट करे हैं, जिसके कारण कई सारे हाइब्रिड्स बच्चों को बहुत नुकसान पहुंचाया गया है। ये सारे हाइब्रिड्स बच्चे लैब के अंदर मिलिट्री वाले लाके दिया करते थे और उसके बाद उनका क्या किया जाता था वो सब कुछ इस बुक के अंदर लिखा हुआ था। आदित्य इतना ज्यादा घबराया हुआ था कि वो घर पे भी अच्छे से बात नहीं कर पा रहा था। असल के अंदर इनकी सोसाइटी के अंदर आज एक पार्टी रखी गई थी। जितने भी लोग बचे थे वो हर वीकेंड कभी ना कभी पार्टी किया करते थे और अब रानी की तबीयत खराब होने के कारण आदित्य डरा हुआ था कि वो रानी को वहां नहीं लेके जाए, हो सकता है कि सारे लोग पहचान जाए कि रानी इन्फेक्टेड है या फिर रानी के कारण और लोग भी इन्फेक्टेड हो सकते हैं। लेकिन रानी उसे समझाती है कि वो बिल्कुल ठीक है, एंटीडोट का असर अभी तक भी है और अगर हम नहीं गए तो जरूर लोगों को पता चल जाएगा। जिस आदमी के घर पे पार्टी थी उसका नाम डक था। पार्टी स्टार्ट होने के साथ में ही हम कई सारे लोगों को देखते हैं। 10 साल बाद में भी अभी यहाँ पे 10-15 लोग जिंदा थे। ये लोग अच्छे से पार्टी एंजॉय करते हैं, लेकिन तभी आदित्य देखता है कि रानी की लास्ट फिंगर वापस से काफी ज्यादा फ्लिकर कर रही है। वो उसके हाथ पे हाथ रख देता है और बातों को घुमाने लगता है और कोड वर्ड में कहता है कि शायद उन्हें घर जाना चाहिए, लेकिन रानी कहती है कि वो बिल्कुल ठीक है। यहाँ पे एक और लेडी थी जिसका नाम नैन्सी था और वो यहाँ पे सोसाइटी की लीडर भी थी। तभी यहाँ पे डग एक चेयर पे बैठता है और अपने पुराने दिनों की बातें बताने लगता है। कुछ ही देर के अंदर सबको पता चल जाता है कि डग अब तक इन्फेक्टेड हो चुका है। नैन्सी आती है और डॉक्टर आदित्य को बोलती है कि कुछ भी हो जाए बस इसका टेस्ट करो, लेकिन आदित्य को पता था कि अगर वो डग का टेस्ट करेगा तो कहीं उसे सब लोगों का टेस्ट ना करना पड़ जाए और इसके कारण रानी के बारे में किसी को पता न चल जाए। इसी के कारण वो टेस्ट करने के लिए पहले मना करता है, लेकिन नैन्सी के पास एक किट पड़ा था। डक का जैसे ही ब्लड टेस्ट किया जाता है तो उसके अंदर का लिक्विड पर्पल कलर में चेंज हो जाता है, जिसका मतलब था कि डक इन्फेक्टेड है। और अब ये सोसाइटी वाले इन्फेक्टेड लोगों के साथ क्या करते हैं ये तो गाइस सुन के आपका दिमाग खराब हो जाएगा। ये लोग इन्फेक्टेड इंसान को चेयर पे बांधते हैं और उसी के घर के अंदर उसी इंसान को जला देते हैं ताकि उस इंसान के साथ घर के अंदर जितने भी इन्फेक्शन है वो सब कुछ खत्म हो जाए। यहाँ पर एक चीज और है, जिसको भी इन्फेक्शन होता है उसके घर के बाहर पर्पल कलर के फूल खिल जाते हैं। इसका मतलब है कि इस घर के अंदर कोई इन्फेक्टेड इंसान रह रहा है। आदित्य बहुत ज्यादा डर चुका था कि कहीं उसकी रानी के साथ में यानी कि कहीं उसकी वाइफ के साथ में भी ऐसा ही ना हो जाए। यहाँ बिग मैन और गस के ऊपर सीन शिफ्ट होता है जो कि उस मार्केट यानी कि रेलवे स्टेशन तक पहुंच चुके थे। गस को एक हेलमेट और एक ऐसी ड्रेस दी गई थी जिससे कि लगे कि उसने हैलोवीन के कपड़े पहन रखे हैं और गस एक नॉर्मल बच्चा है, बस उसने हेलमेट लगा रखा है। गस के मार्केट जाने में उसे कई सारी अजीब अजीब चीजें मिलती है। लोग भी बहुत बुरे बुरे थे। खाने की चीज देखते ही गस उस पर टूट पड़ता है। बिग मैन उसे बिठा के कहता है कि तुम्हें यहीं बैठे रहना और यहाँ से हिलना तक भी नहीं है। बिग मैन के पास अब पैसे नहीं बचे थे कि वो कोलोराडो तक जाने के लिए 2 टिकट्स खरीद सके। इसी के कारण उसे अपने पास की कोई चीजें और 2-3 कॉइन्स देने पड़ते हैं, तब जाके उसे एक टिकट मिलता है। यहाँ रेलवे स्टेशन पर बैठे हुए गस को अपने सामने एक मैप दिखाई देता है जहाँ उसे कोलोराडो से मिलता हुआ एक नाम भी दिखाई देता है। उसी नाम को वो याद कर लेता है और वहाँ बाहर कुछ बच्चों को देखते हुए पीछे पीछे जाने लगता है। कुछ लोग उसे पहचान ले तभी वहाँ उसे एक लड़की पकड़ लेती है और कहती है कि हम तुम्हारी मदद करेंगे, तुम यहाँ किसके साथ आए हो, तुम एक हाइब्रिड बच्चे हो ये हमें पता है, हम तुम्हारी मदद करेंगे, तुम हमारे साथ चलो। इतनी ही देर के अंदर यहाँ बिग मैन पहुंच जाता है और गस के ऊपर बहुत बुरी तरीके से चिल्लाता है कि तुम्हें मना किया गया था कि यहाँ पे किसी के ऊपर भी बिलीव नहीं करना है, यहाँ पे कोई बिलीव करने वाला इंसान नहीं है और अब यहाँ से जल्दी चलो। लेकिन तभी गस को वहाँ पे कुछ स्मेल आती है, ऐसी स्मेल जो कि सेम बिग मैन की मेडिसिन के अंदर आती थी। अब बिग मैन को वो मेडिसिन चाहिए थी, इसी के कारण वो गस से फॉलो करवाता है कि वो मेडिसिन कहाँ पे पड़ी है। वो ट्रेन के कंटेनर में पड़ी थी। बिग मैन जाके उन मेडिसिन को चुरा भी लेता है। वो वहां से भागने ही वाला था, लेकिन तभी एक पुलिस वाला आके उन्हें पकड़ लेता है। बिग मैन उसे मार पीट के वहाँ से भाग जाता है, लेकिन वो आदमी मरा नहीं था। इसी के कारण वो सारे लोगों को जाके इन्फॉर्म कर देता है कि एक बड़ा सा आदमी जो कि लास्ट मैन है उसने गद्दारी की है और साथ ही साथ एक हाइब्रिड बच्चा भी यहाँ पर है। गस के ट्रेन में चढ़ने से पहले ही बिग मैन और गस दोनों को ही पकड़ लिया जाता है और अब इन दोनों को लैब के लिए ले जाया जा रहा था, लेकिन रास्ते में इन दोनों की जान बच जाती है क्योंकि सारे पुलिस वालों को कोई मार रहा था। जब ये गैंग का लीडर बाहर आता है तो ये वही लड़की थी जिसे कि गस ने पहले भी बोला था कि तुम हमारे साथ चलो। और अब ये लीडर जिनके चेहरों पे कई सारे एनिमल वाले मास्क लगे हुए थे, वो गस और बिग मैन को अपने साथ बचा के ले जाते हैं। इसी के साथ में यहाँ पे हम आर्मी के जनरल को देखते हैं जिसका नाम जनरल एबर्ट था। उसे कोई सोल्जर आके बताता है कि हमें वो मिल गई है। अब गाइज यहाँ पे किसकी बात हो रही है, इन्हें कौन मिल गई है, ये हमें आगे पता चलता जाएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से अगले एपिसोड में, तब तक के लिए टाटा।